ओम शांति। आज 9 मई 2023 के बाबा के अनमोल मधुर महावाक्य सुनेंगे। आज की मुरली में बाबा हम बच्चों को कहते हैं, बच्चे तुम्हें सदा निश्चय बुद्धि होकर के रहना है। अगर निश्चय में जरा भी संशय आया तो माया लायक बनने नहीं देती है। इसीलिए निश्चय बुद्धि होकर के श्रीमत के आधार पर चलते चले तो सदा लायक बच्चे बनेंगे। साथ ही बाबा कहे, तुम बच्चों को अपना पुराना बैग बैगेज ट्रांसफर करना है नई दुनिया में, और उसके लिए शिव बाबा निष्काम नंबर 1 ट्रस्टी है। उसके कभी भी किसी बात में खयानत नहीं होती। तुम बाबा को पुराना सब कुछ दे दो और नया सब कुछ ले लो। बाबा कहे, मेरी जिम्मेवारी है उन बच्चों के प्रति जो निश्चय बुद्धि होकर के मुझे सारा समाचार देते हैं। तो उनके जीवन में जब भी कुछ बात होती है तो उसके लिए मैं उन्हें संभालता हूं, उन्हें पार करता हूं। ये बाबा की जिम्मेवारी है। तो निश्चय बुद्धि बन करके बाबा को अपना पूरा समाचार देते रहो तो बाबा जिम्मेवारी लेकर के आगे बढ़ाते रहेंगे। सुनते हैं आज के बाबा के अनमोल मधुर महावाक्य। ओम शांति। मीठे बच्चे, शिव बाबा निष्काम नंबर 1 ट्रस्टी है। उसे तुम अपना पुराना बैग बैगेज ट्रांसफर कर दो तो सतयुग में तुम्हें सब नया मिल जाएगा। आज की मुरली से प्रश्न है, बाप को किन बच्चों की हर प्रकार से संभाल करनी पड़ती है? उत्तर है, जो निश्चय बुद्धि बन अपना पूरा पूरा समाचार बाप को देते हैं, बाप से हर कदम पर डायरेक्शन लेते हैं, ऐसे बच्चों का बाप को बहुत ख्याल रहता है। बाबा कहते, मीठे बच्चे, कभी भी श्रीमत में संशय नहीं आना चाहिए। संशय में आया तो माया बहुत नुकसान कर देंगी, तुम्हें लायक बनने नहीं देंगी। आज की मुरली से पहले गीत बजा है, दर पर आए हैं कसम लेकर।
सुनते हैं उस पर बाबा के महावाक्य। ओम शांति। मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों ने गीत सुना। बच्चे उनको कहा जाता है जो बाप के बनते हैं। बाप ने समझाया है ये अंतिम मर्जीवा जन्म जीते जी बाप का बनना है। यह तो बच्चे जानते हैं। श्रीमत गाई हुई है। श्रीमत भगवान उवाच। उस गीता में श्री कृष्ण का नाम डाल दिया है, परंतु पहले शिव बाबा, फिर ब्रह्मा, फिर श्री कृष्ण। तो श्रीमत श्री कृष्ण की नहीं कहेंगे। वह दैवी गुणों से संपन्न है। किसी भी देहधारी मनुष्य को पतित पावन नहीं कहा जाता। पतितों को पावन बनाने वाला एक ही बाप है, जिसकी श्रीमत पर तुम चल रहे हो। निराकार परमात्मा सभी धर्म वालों का पिता है। श्री कृष्ण को सभी नहीं मानेंगे। क्रिश्चियन क्राइस्ट को फादर मानते हैं, न कि श्री कृष्ण को, क्योंकि क्रिश्चियन है क्राइस्ट की मुख वंशावली। शिव बाबा आकर तुमको अपना बनाते हैं। कहते हैं सिर हथेली पर रख कर बाप का बने हैं। उनके डायरेक्शन पर चलने के लिए बच्चों को उन्हें मत देने की दरकार नहीं। बच्चों को शिव बाबा को मत देने की दरकार नहीं। वह खुद मत देने वाला है। ऐसे नहीं यह क्यों कहते, नहीं, यह तो सब बच्चे हैं। शिव बाबा नामी ग्रामी है। वह जो मत देंगे, जो कुछ करेंगे, राइट करेंगे। इस साकार ब्रह्मा से भी जो कुछ कराएंगे वह राइट ही होगा, क्योंकि करण करावनहार है। उनको भी ये मत देते हैं कि यह करो, तुम्हारा कनेक्शन है शिव बाबा से। कोई का भी अवगुण नहीं देखना है, श्रीमत पर चलना है। शिव बाबा तो है निराकार साक्षी, उनका यह घर है नहीं। तुम यहाँ पराए घर में रहते हो, फिर स्वर्ग में जाकर अपने घर में रहेंगे। शिव बाबा कहते हैं मैं तो नहीं रहूंगा, मैं तो संगम पर थोड़े टाइम के लिए आता हूं, तुम हो सच्चे सच्चे रूहानी सेल्वेशन आर्मी। सुप्रीम बाप डायरेक्शन दे रहे हैं, हूबहू कल्प पहले मुआफिक। कल्प पहले जो डायरेक्शन दिए होंगे वही देंगे। दिन रात गुह्य ते गुह्य बातें सुनाते रहते हैं, नया कोई समझ न सके। कराची से लेकर मुरली चलती आई है। पहले baba murli नहीं चलाते थे। रात 2 बजे उठकर 10-15 पेज लिखते थे। शिव बाबा ब्रह्मा बाबा को लिखवाते थे, शिव बाबा लिखवाते थे, फिर उनकी कॉपियां निकलती थी, फिर कॉपियां बनाते थे। भक्ति मार्ग के तो बड़े बड़े किताब बनाते जाते हैं, वह फिर रखते हैं। तुम कितना रखेंगे, क्योंकि जानते हैं ये सब विनाश होना है। चित्र आदि भी थोड़े समय के लिए हैं, फिर यह दब जाएंगे। वहां न शास्त्र न चित्र रहेंगे। सतयुग में न शास्त्र रहेंगे न चित्र रहेंगे। फिर यह जो कुछ चल रहा है कल्प बाद फिर होगा। शास्त्र आदि द्वापर से शुरू होंगे, जिनके लिए बाप समझाते हैं। इनसे परमधाम का रास्ता नहीं मिलता है। शास्त्र आदि से परमधाम का रास्ता नहीं मिलता है। ग्रंथ पहले बहुत छोटा था, दिन प्रतिदिन बड़ा बनाते जाते हैं। वास्तव में शिव बाबा की जीवन कहानी बड़ी बनानी चाहिए। तुम बच्चे बाप की जीवन कहानी जानते हो। बाप समझाते हैं मैं भक्ति मार्ग में क्या क्या करता हूँ। बाबा ये भी बताते हैं कि भक्ति मार्ग से ही, द्वापर से ही बाबा का पाठ आरंभ होता है। भक्तों को साक्षात्कार कराना, भक्ति का फल देना, तो ये बाबा का पाठ तब से आरंभ होता है। बाप समझाते हैं मैं भक्ति मार्ग में क्या क्या करता हूँ। भक्ति मार्ग में भी इंश्योरेंस करता हूँ। ईश्वर अर्थ मनुष्य दान करते हैं। कहते हैं ना, इसने ईश्वर अर्थ किया है तब शाहूकार घर में जन्म लिया है। भक्ति में धर्मात्मा बहुत होते हैं। बाप कहते हैं मैं बच्चों को दूसरे जन्म में इसका अल्पकाल के लिए फल देता आया हूँ।
बाबा भक्ति मार्ग में भी जिसने जो कुछ भी किया तो अल्पकाल के लिए फल देता आया हूं। अच्छा व बुरा फल मिलता है ना, कितना बड़ा इंश्योरेंस हुआ। जो जैसे कर्म करते हैं उस अनुसार फल मिलता है। माया उल्टा कर्म कराती है जिससे तुम दुख पाते हो। अब मैं तुमको ऐसे कर्म सिखलाता हूं जो कभी दुख नहीं होगा और वहां माया भी नहीं होती है। तो जो जितना अपने को इंश्योर करे। शिव बाबा भी नंबर 1 ट्रस्टी है। शिव बाबा भी नंबर 1 ट्रस्टी है। दूसरे की आसक्ति जाती है। कोई ट्रस्टी किसका खाना खराब भी कर देते हैं। बाबा देखो कैसा ट्रस्टी है। कहते हैं ये सब कुछ बच्चों के लिए है, तुम्हारा सारा कनेक्शन शिव बाबा से है। बाप कहते हैं मैं सच्चा ट्रस्टी हूं, मैं खुद सुख नहीं लेता हूं, बच्चों को सारी राजधानी दे देता हूं। यह बाबा भी कहते हैं मैंने फुल इंश्योर कर लिया है। ब्रह्मा बाबा ने भी फुल इंश्योर कर लिया है। तन मन धन सब बाबा की सर्विस में है। सिंधी में एक कहावत है, हथ जिसका तीन पहला पूर सो पहुंचे। भावार्थ ये कि हाथ जिसका इस पोजीशन में है, देने के पोजीशन में है, पहला पूर पहुंचे। दाता समान हाथ है तो वह पहला नंबर पहुंच जाते हैं। दो मुट्ठी देते हैं तो महल मिलते हैं। देखो अभी मकान बना है, कोई ने 1 रुपया भेजा, हमारी ईंट लगा दो। अरे तुमको सबसे अच्छा महल मिलेगा। कितनी भावना से 1 रुपया भेजा कि बाबा हमारी ईंट लगा दो। तो बाबा क्या कहते, अरे तुमको सबसे अच्छा महल मिलेगा क्योंकि तुम गरीब हो, मैं हूं ही गरीब निवास। गरीब का 1 रुपया, शाहूकार का 10,000, दोनों को एक ही मर्तबा मिल जाता है। शाहूकार बहुत मुश्किल आते हैं, कन्याएं सबसे फ्री है। नंबर 1 देखो मम्मा गई, बाबा ने सब कुछ दिया, फिर भी पहले लक्ष्मी फिर नारायण। कितना वंडरफुल खेल है। बाबा ने सब कुछ दे दिया, तो भी सेकंड नंबर, पहला नंबर मम्मा का, लक्ष्मी का। तो बाबा कहे ये कितना वंडरफुल खेल है। कभी भी किसी बात में संशय नहीं होना चाहिए, जरा भी संशय नहीं लाना चाहिए। बहुत मीठा बनना है, कदम कदम पर श्रीमत लेनी है, नहीं तो माया बहुत नुकसान करा देती है। कितने बच्चों को डायरेक्शन देने पड़ते हैं। बाबा कहते हैं पूरा समाचार लिखो, बाबा हर प्रकार की संभाल करेंगे। बाबा को बहुत ख्याल रहता है कहाँ ये बच्चा चढ़ जाए, कहाँ ये बच्चा चढ़ जाए। पढ़ाई पर पूरा ध्यान देना चाहिए। तो most beloved God fatherly student हो। भगवान वाच भी गाया हुआ है, परंतु श्री कृष्ण का नाम डाल दिया है। श्री कृष्ण भी सब मनुष्य से ऊंचा ठहरा। फर्स्ट नंबर श्री कृष्ण का नाम देते हैं, नारायण का क्यों नहीं? श्री कृष्ण है छोटा सतो प्रधान, फिर युवा वृद्ध अवस्था होती है। बालक ब्रह्म ज्ञानी समान कहते हैं। बच्चे से पाप नहीं होता है। श्री कृष्ण का भी जन्मदिन मनाते हैं। श्री कृष्ण को द्वापर में ले गए। ये सब बाप ही समझाते हैं ये सच्चाई क्या है। इस समय तुम ब्राह्मण हो उत्तम, तुम हो ईश्वरीय संतान। सतयुग में ईश्वरीय संतान नहीं कहेंगे। बाबा कहे सतयुग में ईश्वरीय संतान नहीं कहलाएंगे। ईश्वर से जरूर स्वर्ग की प्राप्ति होगी। यह है तुम्हारा अति अमूल्य दुर्लभ जीवन। संगम युग का ये ब्राह्मण जीवन है अति अमूल्य दुर्लभ जीवन। सभी का तो हो नहीं सकता। ये ड्रामा ही ऐसा बना हुआ है, जो कल्प पहले पढ़े थे वही अब पढ़ रहे हैं। भगवान ने जरूर भगवान भगवती रचे हैं, परंतु उन्हों को हम भगवान भगवती कह नहीं सकते, क्योंकि गॉड is one. उस निराकार की सारी महिमा है, साकार की थोड़ी महिमा होती है। लक्ष्मी नारायण को निराकार ने ऐसा बनाया। तुम भी बाप द्वारा स्वर्ग के मालिक बन रहे हो, राजयोग सीख रहे हो। बरोबर गीता में राजयोग है। जब राजाई स्थापन हुई थी तो उस समय विनाश भी हुआ था। अभी है संगम। शिव बाबा आते हैं तो खेल पूरा करते हैं।
फिर श्री कृष्ण का जन्म होता है। भक्ति मार्ग में बहुत बड़े बड़े मंदिर बनाते हैं। उन मंदिरों में पद्मों की मिलकायत थी, अब तो सब लोप हो गए हैं। भक्ति मार्ग के शास्त्र पढ़ते पढ़ते, यात्रा करते करते, मंदिर बनाते बनाते, खर्चा करते करते भारत कंगाल बन पड़ा है। भक्ति मार्ग के शास्त्र पढ़ते पढ़ते, यात्रा करते करते, मंदिर बनाते बनाते, खर्चा करते करते भारत कंगाल बन पड़ा है। अभी तुम जैसे मास्टर नॉलेजफुल हो गए हो। बाप ज्ञान का सागर, आनंद का सागर, ब्लिसफुल है। यह सब बाप की ही महिमा है। बाप कहते हैं भारत सबसे अच्छा तीर्थ स्थान है, परंतु श्री कृष्ण का नाम डालने से सारा मान खत्म कर दिया है। नहीं तो सब शिव के मंदिर में फूल चढ़ाते। अगर श्री कृष्ण का नाम नहीं डालते तो सब शिव के मंदिर में फूल चढ़ाते। सबका सदगति दाता एक है। आधा कल्प तुम प्रारब्ध भोग नीचे आते जाते हो, सबको तमो प्रधान बनना ही है। अब बाप कहते हैं जो बैग बैगेज है सब दो तो तुमको ट्रांसफर कर सतयुग में दे देंगे। हम खुद तो नहीं लेते हैं, मनुष्य तो अपने लिए करते हैं, फिर कहते हैं हम निष्काम करते हैं, परंतु निष्काम तो कोई कर नहीं सकता। हर चीज का फल जरूर मिलता है। मैं तो तुम बच्चों को अविनाशी ज्ञान रत्न देता हूँ, तुम्हारे लिए ही वैकुंठ लाता हूँ। बच्चों को सोवेनिटी का सोविनियर यानी सौगात देता हूँ, तो वह लेने लिए लायक बनना चाहिए। जो राज्य भाग्य का सोविनियर यानी सौगात भगवान देते हैं वह लेने लिए लायक बनना चाहिए। स्वर्ग का मालिक बनना है। हथेली पर बहिश्त मिलता है, बाबा हथेली पर बहिश्त देता है। सेकंड में जीवन मुक्ति अथवा सेकंड में बादशाही। दिव्य दृष्टि दाता शिव बाबा है। सेकंड में वैकुंठ में ले जाते हैं। इस साकार बाबा के हाथ में चाबी नहीं है। साक्षात्कार कराने की चाबी सिर्फ शिव बाबा के पास है, साकार ब्रह्मा बाबा के पास भी नहीं है। बाप कहते हैं मैं तुम बच्चों को राजाई देता हूं, मैं राजाई नहीं करता हूं। फिर तुम जब भक्ति मार्ग में जाएंगे तो तुमको दिव्य दृष्टि से बहलाऊंगा।
फिर द्वापर युग से बाबा फिर से उस दिव्य दृष्टि की चाबी लेकर सबको साक्षात्कार में बहलाएंगे। इतना अच्छी रीति बाप समझाते हैं। बाबा कल्प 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 के संगम पर एक ही बार आते हैं, बाकी इतने अवतार आदि सब गपोड़े हैं। ये शास्त्र है ही सब भक्ति मार्ग के। वह भी बनी बनाई बन रही, अब कुछ बननी नहीं। जो कुछ होता है ड्रामा में नोंद है, इसको साक्षी होकर देखो। बाबा बहुत अच्छी रीति समझाते हैं। बच्चे, मैं तुम्हारा इंश्योर मैग्नेट हूँ, तुम्हारी एक पाई भी नहीं गंवाता हूँ, कौड़ी से तुमको हीरे तुल्य बनाता हूँ। ये सब शिव बाबा करते हैं इनके द्वारा। करण करावनहार वह है, निराकार और निरअहंकारी वह है। शिव बाबा निराकार और निरअहंकारी। गॉड फादर कैसे बैठ पढ़ाते हैं? ऐसे नहीं कहते हैं चरणों में पढ़ो। बाप ओबीडियंट सर्वेंट है। बाप कहते हैं जिनको मालिक बनाया वह पहले बहुत सुख भोगते हैं, अब दुखी हुए हैं। सुख भी बहुत मिलता है, कोई धर्म को इतना सुख नहीं मिलता। ऐसे नहीं कह सकते कि भारतवासियों को क्यों, औरों ने क्या किया। अरे इतने ढेर मनुष्य है, सब तो नहीं आ सकते हैं। ड्रामा बना हुआ है। भारत में ही आदि सनातन देवी देवता धर्म था। भगवान ने आकर सच्चा राजयोग सिखाया था। बाप कहते हैं मैं फिर आया हूं। तुमने 84 जन्म पाठ बजाया, अब फिर से घर वापस जाते हैं। ये बहुत पुराना चोला हो गया है। अभी ये शरीर रूपी चोला बहुत पुराना हो गया है। सर्प का मिसाल। सन्यासी फिर कहते हैं आत्मा परमात्मा में लीन हो जाती है। ऐसी अवस्था में रहते रहते फिर शरीर छोड़ देते हैं, परंतु ब्रह्म में लीन तो कोई होता नहीं। लेकिन उन्हों में भी कोई कोई बहुत तीखे होते हैं, शांत में बैठ शरीर छोड़ देते हैं। ब्रह्म तो बाबा नहीं है, यह उन विचारों का ब्रह्म है। जैसे हिंदुओं का यह ब्रह्म है कि हम हिंदू धर्म के हैं। अरे हिंदू धर्म कहाँ से आया? वह तो हिंदुस्तान का नाम है।
सतयुग में एक ही धर्म था, अब तो देखो कितने धर्म हैं, कितनी भाषाएं हैं। वहां तो भाषा ही एक होती है। कहते हैं वन गवर्नमेंट हो, परंतु सभी गवर्नमेंट वन कैसे होगी? ब्रदरहुड भी नहीं समझते, सर्वव्यापी कह देते तो फादरहुड हो गया। फिर खुद फादर कहकर किसको बुलाएंगे? फादर कहकर किसको बुलाएंगे? यह भी समझ की बात है ना। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। आज की मुरली से धारणा के लिए मुख्य सार। पहली पॉइंट, किसी का भी अवगुण नहीं देखना है, किसी का भी अवगुण नहीं देखना है। एक शिव बाबा से कनेक्शन रख, उनकी जो श्रीमत मिलती है उसे राइट समझ चलते रहना है। श्रीमत में कभी संशय नहीं उठाना है। दूसरी पॉइंट, अपने तन मन धन को पूरा इंश्योर करना है। कदम कदम पर श्रीमत लेनी है। पढ़ाई पर भी पूरा ध्यान देना है। आज का बाप दादा का मधुर वरदान हम बच्चों के प्रति है, संस्कार मिटाने और मिलाने में एवर रेडी रहने वाले रूहानी सेवाधारी भव। संस्कार मिटाने और मिलाने में एवर रेडी रहने वाले रूहानी सेवाधारी भव। जैसे स्थूल सेवा में सदा एवर रेडी रहते हो, जहां बुलावा होता है वहां पहुंच जाते हो, ऐसे मनसा से भी जो संकल्प धारण करने चाहो उसमें भी एवर रेडी रहो। जो सोचो उसी समय वह करो। रूहानी सेवाधारी बच्चे रूहानी संबंध और संपर्क निभाने में एवर रेडी। उन्हें संस्कार मिटाने व संस्कार मिलाने में टाइम नहीं लगता। जैसे बाप के संस्कार वैसे आपके भी संस्कार हो। ये संस्कार मिलाना बड़े से बड़ी रास है।
आज का स्लोगन है, प्योरिटी की रॉयल्टी का अनुभव करना और कराना ही रॉयल आत्मा की निशानी है। प्योरिटी की रॉयल्टी का अनुभव करना और कराना ही रॉयल आत्मा की निशानी है। अच्छा, ओम शांति।
Click here to like, subscribe, and press the bell icon to stay updated with our latest videos.